rustom वर्ष 2016 की एक भारतीय हिंदी भाषी फिल्म है, जिनका निर्देशन टीनू सुरेश देसाई ने किया है, जबकि फिल्म के लेखक विपुल के रावल है। फिल्म में मुख्य किरदार अक्षय कुमार तथा इलियाना डी क्रूज है। ये फिल्म एक सत्य घटना के विषय पर है, जो महाराष्ट्र के एक नेवी अधिकारी के एम नानावती पर आंशिक तौर पर आधारित है। फिल्म सिनेमाघरों में 12 अगस्त 2016 को प्रदर्शित होगी। सन 1950 के दशक दौरान नौसेना का अफसर rustom पावरी, अक्षय कुमार, अपनी पत्नी सिंथिया पावरी, इलियाना डी क्रूज के साथ एक खुशहाल वैवाहिक जीवन बिताता है। उनकी शादी में भूचाल तब मचता है जब rustom को अपनी पत्नी का संबंध उसके दोस्त विक्रम मखीजा, अर्जन बाजवा साथ चलने की बात मालूम होती है। इसका पता उसे सिंथिया के कपबोर्ड पर रखी विक्रम के खत से होती है। rustom दोनों को एक साथ देख भी लेता है। वह बड़ी बेचैनी से सिंथिया के घर लौटने तक इंतजार करता है और फिर वह उन प्रेम पत्रों को उसके सामने रखता है। मगर सिंथिया के कुछ भी बयान से पहले वह बाहर चला जाता है। rustom नौसेना जहाज के शस्त्रागार से एक पिस्तौल निकालता है और दिल्ली को एक ट्रंक कॉल कराता है। इसके बाद वह विक्रम से मिलने उसके दफ्तर हो आता है, फिर उसके घर को निकलता है, जहां rustom सीधे विक्रम के शयन कक्ष में दाखिल होता है। उसके नौकर को वह तीन गोलियों के धमाके सुनाई पड़ते हैं और वह कमरे की ओर भागता है। वहां सिर्फ उसे पूल पर खून में तर हुए विक्रम की लाश बिछी मिलती है और rustom अपने हाथों में पिस्तौल थामे चल पड़ता है। rustom तत्काल ही खुद को पुलिस के सुपुर्द करता है और इंस्पेक्टर विंसेंट लोबो, पवन मल्होत्रा, इस मामले की तफ्तीश शुरू करता है। विक्रम की बहन प्रीति मखीजा, ईशा गुप्ता, शहर के सबसे काबिल वकील लक्ष्मण खनगानी, सचिन खेड़ेकर से rustom को कड़ी से कड़ी संभव सजा दिलवाने के लिए नियुक्त करती है। वहीं स्थानीय अखबार ट्रुथ के प्रकाशक इस खबर को सनसनीखेज बनाने में जुट जाते हैं।
जिससे शहर के लोगों में ये कौतूहल का विषय बन जाता है। नौसेना के आला अफसर और पुलिस उनकी जमानत तक देने के समर्थन में उतर जाते हैं तो दूसरी तरफ पारसी समुदाय के लोग सहायतार्थ के लिए एक बेहतर बचाव के वकील देने की सिफारिश करते हैं। rustom तब सभी से मिली मदद को इनकारते हैं और अपने बलबूते इसके मुद्दे से लड़ने का निश्चय करते हैं। इस बीच ट्रुथ अखबार के मुख्य संपादक इराज बिलीमोरिया, कुमुद मिश्रा जनता के समक्ष rustom के प्रति सहानुभूति दिलाते हैं, तो rustom के वरिष्ठ अफसर प्रशांत कामत, परमीत सेठी अपने दो टोहियों को उसके घर जरूरी दस्तावेजों को ढूंढने भेजते हैं, मगर उनके हाथ कुछ नहीं मिलता। घबराई हुई सिंथिया जेल में बंद rustom से मिलती है, मगर तब भी वह उससे कोई बात नहीं करता। आखिर में rustom उससे मिलता है और सिंथिया की आपबीती सुनता है कि किस कदर rustom के महीनों बाहर लंदन चले जाने बाद एकांकी और उदास थी, जिसके अकेलेपन का फायदा विक्रम ने उठाया और सिंथिया को अपने मोहपाश में बांधा। मगर विक्रम की हत्या बाद सिंथिया पहले ही टूट चुकी थी जब उसने पहले ही शादी करने से मना कर दिया था। rustom की हिदायत पर सिंथिया को वह नेवी अफसर प्रशांत कामत उस दस्तावेज को सौंपने पर बदले में पाँच करोड़ देने के लिए ब्लैकमेल करता है। कचहरी में सुनवाई दरमियान rustom अप्रत्याशित तौर जज के समक्ष किसी तरह की दोष पर पैरवी न करने का निवेदन करता है। यह मामला तब न्यायपीठ के परीक्षण को दिया जाता है। अंततः इस मामले की जड़ में कमांडर rustom द्वारा विक्रम को गोली मारने की वजह, उत्तेजना में हुआ अपराध अथवा इसे एक पूर्वनियोजित हत्या को करार करते हैं। अक्षय कुमार एक, कमांडर rustom पावरी इलियाना डी क्रूज एक, सिंथिया rustom पावरी ईशा गुप्ता वन, प्रीति मखीजा अर्जन बाजवा एक, विक्रम मखीजा पवन मल्होत्रा, इंस्पेक्टर विंसेंट लोबो उषा नडकर्णी।
जमनाबाई सचिन खेड़ेकर, जनता अभियोक्ता लक्ष्मण खंगानी कुमुद मिश्रा, इराज बिलीमोरिया अनंग देसाई, जज परमीत सेठी, रियर एडमिरल प्रशांत कामत कंवलजीत सिंह, रक्षा सचिव के जी बख्शी ब्रिजेंद्र काला, हेड कांस्टेबल।